जिला प्रिशद हिसार के वार्ड नमबर एक में 9 जुलाई 2023 को होने वाले उक्चुनाओ का परचार अभियान जोर पकड़ता जा रहा है सभी परत्यासी मतदाताओं से मिलकर अपने लिए वोट की अपील कर रहे हैं वार्ड परत्यासी अपनी अपनी रणनीती के तहट परचार अभियान में जुटे हुए हैं इसी करम में आज अनिल बिठमडा ने गाउं साहू में डोर टो डोर अभियान चलाया उन्होंने पूरे गाउं में घर घर जाकर अपने लिए वोट की अपील की और परतेक मतदाता को अच्छे से अपने चुनाव चिन हैं उगते सूरज से प्रिचित करवाया और साथ ही उगते सूरज के सामने वाला बटन दबाने का अनुरोध किया अनिल बिटमडा को गाउं साहू में अच्छा जन समर्थन मिला गाउं में धानक समाज द्वारा उनका फूल मालाओं से स्वागत किया गया और पगड़ी पहना कर उनका मान समान किया गया धानक समाजद्वारा दिये गए समर्थन से अनील बिटमडा काफी खुश नजर आये और उन्होंने वायदा किया कि वे हर सुख दुख में हमेशा उनके साथ रहे हैं और आगे भी रहेंगे उन्होंने कहा कि गाउं साहु के लोगों ने जो उनका मान समान किया है उसके लिए भी हमेशा उनके अभारी रहेंगे धानक समाज द्वारा किये गए अनील बिटमडा के इस कार्यकरम में महीलाओं की उपस्तिती भी काफी मौजूद रही गाउं की बुजुर्ग महीलाओं ने अनील बिटमडा को जीत का आस्दवाद दिया हिसार जिला पृशद के वार्ड नंबर एक में कुल 11 गाउं है छिनमें गाउं साहु भी सामिल है इस बार गाउं साहु से कोई भी प्रत्यासी चुनावी मैदान में नहीं है गाउं साहु ऐसी बाहुले गाउं है इस गाओं में लगबग 670 मतदाता चमार विरादरी से है तो वहीं लगबग 630 मतदाता धानक विरादरी से है जैसा की गयात है इस ऐसी बाहुले गाओं पर सभी परथ्याशियों की निगाहे लगी है अपने परचार अभियान के दोरान गाउं साहूं में मिले जन समर्थन के बाद अनील बिठमडा के होसले बुलंद हो गए है चुनाव परचार अभियान के बाद मीडिया से बात्चित में अनील बिठमडा ने कहा कि वे गाउं साहूं में सब परक्यासियों से ज्यादा मत प्राप्त करेंगे और एक बड़ी जीत दर्ज करके वार्ड में उचीत कारिय करवाएंगे दर्ज को वार्ड नमबर एक की यह रिपोर्ट आपको कैसी लगी कोमेंट के माध्यम से अपनी राय जरूर देना और हाँ अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबा लेजिए ताकि आने वाली कोई भी अपडेट आप तक सबसे पहले पहुती जाये